school की छुट्टियां शुरू होने वाली थी और सभी student बहुत खुश थे। कोई अपने नाना नानी के घर घूमने जाने वाला था तो कोई कहीं और, पर सबसे ज्यादा खुश तो पूजा थी। वो विदेश जो जाने वाली थी। पूजा पूजा तू कहाँ जाने वाली है? चाइना जाऊंगी, वहां मेरे रिश्तेदार रहते हैं, उनके घर जाऊंगी और विदेश घूमूंगी। सुना है वहां के लोग छिपकली और तिलचट्टा खाते हैं, तू भी खाएगी क्या? नहीं नहीं, मैं क्यों खाऊंगी, ये सब सुनकर ही मुझे उल्टी आती है। school की छुट्टी हो गई और अगले दिन पूजा अपने माता पिता के साथ फ्लाइट पकड़कर चाइना चली गई। वहां पहुंचकर पूजा अपने माता पिता और रिश्तेदारों के साथ घूमने लगी। उसके चाचा ने कहा,
पूजा, हमेशा हमारे साथ साथ रहना, नहीं तो खो जाओगी।
मैं खो नहीं जाऊंगी चाचा, मैं कोई दूध पीती बच्ची थोड़ी हूँ। लेकिन जिसका डर था वही हुआ। पूजा रास्ते पर खो गई। उसके माता पिता चाचा सभी उसे ढूंढने लगे और पूजा रास्ते में भटकने लगी। रात हो गई और पूजा को बहुत तेज भूख लगी। उसके पास पैसे भी नहीं थे। <laughs> मुझे बहुत भूख लगी है, लगता है मैं भूख से मर जाऊंगी। पास ही में एक आदमी कुछ खाना बेच रहा था। पूजा को रोते हुए देखकर वो खाना लेकर आया और अपनी टूटी फूटी हिंदी में बोला,
ठीक ठीक, खाना लो।
पूजा ने तुरंत खा लिया, लेकिन उसे पता नहीं था कि वो क्या खा रही है। वो खाना पूजा को बहुत स्वादिष्ट लगा। ये क्या है?
ये ये पकौड़ा है, छिपकली पकौड़ा।
छिपकली पकौड़ा? ये तो बड़ा स्वादिष्ट था। मुझे नहीं पता था कि छिपकली इतनी स्वादिष्ट होती है। पूजा ने और दो तीन पकौड़े खा लिए और तभी वहां उसे ढूंढते हुए सभी आ गए। पूजा अपने चाचा चाची के घर लौट गई। छुट्टी खत्म हो गई और पूजा अपने माता पिता के साथ फ्लाइट पकड़कर घर लौट आई और school चली गई। टिफिन में उसकी माँ ने ब्रेड पकौड़ा बनाकर दिया। अरे पूजा, तेरा चाइना सफर कैसा था? बहुत बढ़िया, मुझे तो बहुत मजा आया। अरे वाह, आज टिफिन में क्या लाई है? ब्रेड पकौड़ा। अरे वाह, ब्रेड पकौड़ा, हम्म, बहुत टेस्टी। पूजा अपने ही मन में सोचने लगी, ब्रेड पकौड़े में क्या है, असली टेस्ट तो छिपकली पकौड़े में है। लंच में पूजा ने ब्रेड पकौड़ा तो खा लिया, लेकिन उसे मजा नहीं आया। अरे यार, छिपकली पकौड़ा खाने के बाद से किसी भी चीज में टेस्ट नहीं आ रहा है, अब मैं क्या करूं? पूजा परेशान हो गई। दो तीन दिन तक उसने ठीक से खाना भी नहीं खाया। उसकी माँ परेशान हो गई। क्या बात है बेटी, चाइना से लौटने के बाद से तू ठीक से कुछ खा ही नहीं रही है, तबीयत खराब है क्या? नहीं माँ, बस मुझे कुछ खाने का दिल ही नहीं कर रहा। पूजा का मन चाइना के छिपकली पकौड़े में ही पड़ा हुआ था और एक दिन पूजा क्लास में बैठी थी। टीचर पढ़ा रही थी, तभी पूजा ने देखा दीवार पर एक बड़ी सी छिपकली बैठी है। अरे वो छिपकली कितनी बड़ी है, काश मैं इसे खा पाती। तभी पूजा के दिमाग में एक आइडिया आया।
अरे मैं इसे खा तो सकती हूँ, बस मुझे थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। हम्म। school की छुट्टी हो गई। सभी बच्चे क्लास से निकलने लगे। बस पूजा बैठी रही। क्या बात है पूजा, घर नहीं जाएगी? जाऊंगी, लेकिन मुझे थोड़ा काम है। तू जा, मैं आती हूँ। सभी चले गए। क्लास में पूजा अकेली थी। वो छिपकली दीवार पर तब भी बैठी हुई थी। पूजा चुपके से बेंच पर चढ़ी और बहुत चालाकी से उस छिपकली को पकड़ लिया। वो छिपकली अपनी जान बचाने के लिए बहुत तेजी से हिलने लगी, लेकिन पूजा ने उसे बैग के अंदर घुसा दिया। आज मैं तुझे खाऊंगी। <laughs> पूजा खुशी से पागल हो गई। वो घर लौटी और रात को खाना खाने से मना कर दिया। उसके माता पिता खाना खाकर सो गए और तभी पूजा उस छिपकली को लेकर रसोई में घुस गई। तब तक वो छिपकली मर चुकी थी। पूजा ने छिपकली के पकौड़े तले और उसे खा लिया। आहा, हम्म, आज तो मजा ही आ गया। अब से मैं यही करूंगी। अगले दिन पूजा school गई और फिर से एक छिपकली पकड़ कर ले आई। रात को उसने फिर से छिपकली के पकौड़े बनाकर खा लिए और ऐसे ही कुछ दिन चलता रहा। जिस दिन पूजा को school में छिपकली नहीं मिलती थी, वो उदास हो जाती थी। धीरे धीरे क्लास में छिपकलियां खत्म हो गई। अब मेरे डर से क्लास में एक भी छिपकली नहीं आती, मुझे कहीं और ढूंढना होगा। Pooja library room, chemistry lab और बाथरूम में छिपकली ढूंढने लगी। धीरे धीरे करके school की सारी छिपकलियां खत्म हो गई और एक दिन सभी बच्चे क्लास में बैठे थे, तभी एक तिलचट्टा क्लासरूम में घुस गया और उड़ने लगा। तिलचट्टे से भला कौन नहीं डरता है। क्लास में हंगामा शुरू हो गया। सभी बच्चे इधर उधर दौड़ने लगे।
अरे बाप रे, तिलचट्टा आ गया, भागो भागो।
तिलचट्टे को देखकर टीचर भी डर गई और ऐसे ही हर रोज क्लास के अंदर कोई ना कोई कीड़ा आने लगा। कभी तिलचट्टा तो कभी मकड़ियां। कीड़ों से क्लासरूम भर गया। सभी परेशान हो गए। उधर पूजा की माँ भी चिंता में पड़ गई। मेरी बेटी कुछ खा क्यों नहीं रही है? रात को बिना खाए ही सो जाती है। ऐसे ही चलता रहा तो वो बीमार पड़ जाएगी। अगले दिन बहुत ढूंढने के बाद पूजा को एक छिपकली मिली। पूजा ने उसे पकड़कर बैग में डाल दिया। school में कीड़े बढ़ने के कारण हेड टीचर पेस्ट कंट्रोल को बुलाकर लाए। पेस्ट कंट्रोल के ऑफिसर ने कहा,
देखिए, हमने school में बहुत ढूंढा, लेकिन हमें एक भी छिपकली नहीं दिखी। यही कारण है कि school में इतने कीड़े मकोड़े बढ़ गए हैं। छिपकलियां इन कीड़ों मकोड़ों को खा जाती हैं।
उधर रात को पूजा छिपकली लेकर रसोई में घुस गई और पकौड़े तलने लगी। तभी उसकी माँ को प्यास लगी और वो नींद से उठ गई। पानी पीने के लिए वो रसोई आई और अपनी बेटी को छिपकली पकौड़े तलते हुए देखकर वो हैरान हो गई। ये क्या कर रही है बेटी, तू छिपकली खाती है? और अचानक से पूजा के पेट में दर्द शुरू हो गया। आ माँ, पेट पे दर्द हो रहा है। आ, आ माँ। पूजा पेट पकड़कर बैठ गई। पूजा को अस्पताल ले जाया गया। डॉक्टर ने पेट का स्कैन करने के बाद कहा,
देखिए, बच्ची की हालत खराब है। हमें पेट में से छिपकलियों के अवशेष मिले हैं। यही कारण है पेट में दर्द होने का।
पूजा की माँ रो पड़ी। चाइना जाकर हुआ है ये सब, मेरी बेटी छिपकली खाने लगी है।
देखिए आप रोइए मत, अपनी बेटी को समझाइए, ये सब खाना ठीक नहीं होता है।
कुछ दिन पूजा बीमार रही, वो school नहीं जा पाई, इसीलिए school में छिपकलियाँ लौट आई और सारे कीड़े मकोड़े मर गए। बच्चे शांति से पढ़ाई करने लगे। कुछ दिन बाद पूजा ठीक हो गई। बेटी, तू और छिपकली मत खा। मुझे पता है माँ, मैं और नहीं खाऊँगी। पेट में ऐसा दर्द मुझे कभी नहीं हुआ। मैं नहीं चाहती कि मेरे पेट में फिर से दर्द हो। मैं और छिपकली नहीं खाऊँगी। पूजा समझ गई कि ये सब खाना ठीक नहीं होता। वो फिर से school जाने लगी और छिपकलियों से दूर रहने लगी। उसकी तबीयत भी ठीक हो गई और school में भी शांति लौट आई। और इसके बाद से पूजा ने कभी भी छिपकलियों की तरफ़ आँख उठाकर भी नहीं देखा। दिसंबर की बर्फीली रात थी। सरजू अपना ढाबा बंद कर रहा था। यूँ तो सरजू का ढाबा पूरी रात खुला रहता, लेकिन उस दिन ठंड बहुत ज़्यादा थी। सरजू के पास पहनने के लिए कोई गर्म कपड़े भी नहीं थे, इसलिए उसे बहुत ठंड लग रही थी। सरजू शहर के हाईवे पर अपना छोटा सा ढाबा चलाता था। ठंड के मौसम में रात में वहाँ से कुछ ही गाड़ियाँ गुजरती, लेकिन सरजू के ढाबे पर बन रही गरम गरम चाय को देखकर सभी गाड़ी और ट्रक वाले सरजू की दुकान पर चाय पीने के लिए ज़रूर रुकते थे, जिससे सरजू की थोड़ी बहुत कमाई हो जाती थी और जैसे तैसे गुजारा हो रहा था। उस रात जब सरजू अपना ढाबा बंद कर रहा था, तभी वहाँ एक गाड़ी आकर रुकी। गाड़ी में ज़ोर ज़ोर से गाने बज रहे थे और कुछ लड़के गाड़ी में बैठकर शराब पी रहे थे। उसमें से एक लड़के ने सरजू को आवाज़ लगाई।
अबे छोटे, सुन इधर आ। अभी आया मालिक। जी मालिक। देख, हमें जोरों की भूख लगी है। तेरे ढाबे पर खाने के लिए जो भी है जल्दी से ले आ।
सरजू उस वक्त ढाबे पर अकेला था। उसने देखा तो ढाबे पर आलू पराठे के अलावा कुछ भी नहीं था। प्लेटों में आलू पराठे लेकर उन लड़कों के पास आया। जब उन लड़कों ने आलू पराठा खाना शुरू किया तो पराठे थोड़े ठंडे थे और उन्होंने सरजू को फिर आवाज़ लगाई।
अबे, इतनी ठंड में तू हमें ठंडे पराठे खिला रहा है। मालिक, ये पराठे मैंने अभी अभी बनाए हैं। ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है ना तो मालिक, इसलिए पराठे जल्दी ठंडे हो जाते हैं। अबे, हमें बेवकूफ़ बना रहा है, हैं? ये पराठे तूने बहुत पहले ही बनाकर रख लिए होंगे, तभी इतने ठंडे हो गए।
इतना कहकर उस लड़के ने आलू पराठा सरजू के मुँह पर फेंक दिया।
ये आप क्या कह रहे हैं मालिक? आप लोग शराब के नशे में हैं, इसलिए मेरे साथ बदतमीजी कर रहे हैं। क्या कहा? हमें बदतमीज बोल रहा है? अबे, तेरी इतनी हिम्मत, ठंडा पराठा खिलाकर हमें अकड़ दिखा रहा है, हैं? हमसे जबान लड़ाएगा? भाई बहुत ठंड हो गई है ना, इसलिए इसके पराठे ठंडे हो गए हैं। आओ हम मिलकर इसके पराठे को गर्म कर दें।
और इतना कहकर उन सभी लड़कों ने सरजू की खूब पिटाई की और सरजू के ढाबे पर शराब छिड़क कर ढाबे में आग लगा दी। उसमें से एक लड़के ने सरजू से कहा,
ले, हमने आग जला दी है, अब कर ले अपना पराठा गर्म।
और सभी लड़के ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे।
अपने ढाबे को अपनी आँखों के सामने जलता देखकर सरजू उन लड़कों के आगे हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगा।
ये क्या कर रहे हैं मालिक? ऐसा मत कीजिए, मैं गरीब आदमी हूँ। इस ढाबे के सहारे किसी तरह से अपने परिवार का पेट पाल रहा था।
लेकिन सरजू के गिड़गिड़ाने का उन लड़कों पर कोई असर नहीं हुआ और सरजू का ढाबा धू धू करके जल रहा था।
देख, अब तेरे सारे पराठे गर्म हो गए होंगे। तुझे बहुत ठंड लग रही होगी ना? जा, जाके आग ताप ले, जा।
बेचारा सरजू रोता बिलखता अपने ढाबे को जलता हुआ देख रहा था। कुछ ही देर में ढाबा पूरी तरह से जल चुका था। सरजू रोता हुआ अपनी टूटी फूटी झोपड़ी में आ गया। वहाँ उसके दो बच्चे, बंटी और रिंकी, फटी हुई चादर में सो रहे थे। सरजू को देखकर उसकी पत्नी निर्मला ने कहा, क्या बात है रिंकी के बाबा? आज आप जल्दी आ गए? आज रात ढाबे पर कोई ग्राहक नहीं आए क्या? निर्मला की बात सुनकर सरजू फूट फूट कर रोने लगा और रोते हुए बोला,
अब हमारे ढाबे पर कोई ग्राहक नहीं आएगा।
आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? हमारे ढाबे पर ग्राहक क्यों नहीं आएगा भला? हमारा ढाबा तो रात भर खुला रहता है और वहाँ मुसाफिरों को गरम गरम चाय मिल जाती है। सरजू ने रोते हुए निर्मला को सारी बात बताई। ढाबा पूरी तरह से जल जाने की बात सुनकर निर्मला बहुत परेशान हो गई। अब हम क्या करेंगे? हमारा गुजारा कैसे चलेगा? ढाबे से रोज की जो कमाई होती थी, उसी से तो हमारी दाल रोटी चल रही थी। हम दोनों तो भूखे रह लेंगे, लेकिन बच्चों को तो भूखा नहीं रख सकते। और कजरी कजरी भी तो है, उसका चारा कहाँ से आएगा? सरजू और निर्मला के पास एक गाय कजरी थी, जिसके दूध से ही सरजू अपने ढाबे पर चाय बनाता था।
मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा है रिंकी की माँ। ढाबा खोलने के लिए हमने जो कर्ज लिया था, अभी तो वो भी नहीं चुकाया। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन न जाने भगवान हम गरीबों के साथ ही ऐसा क्यों करता है।
अब रोने से कुछ नहीं होगा, धीरज रखिए, ऊपर वाला कोई ना कोई रास्ता ज़रूर दिखाएगा, हम कुछ न कुछ बंदोबस्त कर लेंगे।
लेकिन हम क्या करेंगे? हमारे पास तो नया ढाबा खोलने के लिए पैसे भी नहीं है। अब हमें कर्जा कौन देगा?
इस बारे में हम कल सोचेंगे, अभी रात बहुत हो गई है, आप सो जाइए। सरजू और निर्मला के पास ओढ़ने के लिए एक चादर भी नहीं थी। दोनों ठंड में कपकपाते हुए सोने की कोशिश करने लगे। थका हुआ सरजू तो सो जाता है, लेकिन निर्मला की आँखों में नींद नहीं थी। वो रात भर यही सोचती रही कि अब आगे क्या होगा, उनका गुजारा कैसे चलेगा। ये सब सोचते सोचते कब सुबह हो गई निर्मला को पता ही नहीं चला। और कजरी के रंभाने की आवाज़ सुनकर वो उठकर झोपड़ी के बाहर आई। कजरी, तूने भी आज सुबह सुबह ही गोबर कर दिया, अब इस ठंड में सबसे पहले गोबर साफ़ करना पड़ेगा। निर्मला कजरी के गोबर को उठाकर कचरे में फेंकने ही वाली थी कि तभी उसे कुछ ध्यान आया। ये गोबर तो बड़ा काम आ सकता है, जब इस गोबर से घर लीप सकते हैं तो ढाबा क्यों नहीं बना सकते? निर्मला ने कजरी के गोबर को एक जगह रख दिया और उसने सरजू को जगाया। रिंकी के बाबा, उठो, हमारी कजरी ने गोबर कर दिया है।
तो उसे साफ़ कर दो ना, मुझे क्यों जगा दिया?
अरे मैं क्या कह रही थी, हम कजरी के गोबर को इकट्ठा करके गोबर का ढाबा बना सकते हैं। निर्मला की बात सुनकर सरजू तुरंत उठकर बैठ गया और बोला,
क्या गोबर का ढाबा? लेकिन गोबर का ढाबा कैसे बनेगा?
अरे हम जंगल से कुछ बाँस, लकड़ियाँ और घास फूस ले आएँगे और उससे ढाबे की दीवार खड़ी कर देंगे और फिर उन दीवारों पर मैं गोबर का लेप लगा दूँगी, जिससे ठंडी हवा ढाबे के अंदर नहीं आएगी। गोबर से ढाबे का चूल्हा भी बनाया जा सकता है। हमारा ढाबा बिना खर्चे के बनकर तैयार हो जाएगा और हमें किसी से कर्जा भी नहीं लेना पड़ेगा। निर्मला की बात सुनकर सरजू बहुत खुश हो जाता है। अब सरजू रोज जंगल जाकर कुछ बाँस, लकड़ियाँ और घास फूस इकट्ठा करने लगता है। इधर निर्मला कजरी का गोबर इकट्ठा करने लगती है। सरजू और निर्मला ने मिलकर ढाबे वाली जगह की साफ़ सफ़ाई की। उसके बाद दोनों लकड़ी, बाँस और घास फूस की मदद से ढाबा बनाने लगे। इस काम में बंटी और रिंकी भी उनकी मदद करने लगे। कुछ दिनों के बाद।
रिंकी की माँ, हमारे ढाबे की दीवार तो बनकर तैयार हो गई है। अब तुम इसमें गोबर का लेप लगाना शुरू कर दो।
हाँ रिंकी के बाबा, मैंने कजरी का गोबर इकट्ठा कर लिया है और अब बहुत सारा गोबर इकट्ठा हो गया है। मैंने आज ही ढाबे की दीवारों पर गोबर का लेप लगाना शुरू कर दूँगी। निर्मला ने ढेर सारे गोबर में थोड़ा सा पानी मिलाकर उसका लेप तैयार कर लिया और अपने ढाबे की दीवारों पर चारों तरफ़ से गोबर का लेप लगाने लगी।
अरे वाह, ढाबे की दीवारों पर गोबर का ये लेप बिल्कुल सीमेंट की तरह लग रहा है। इससे हमारा ढाबा मज़बूत भी हो जाएगा।
लगभग दो दिन की मेहनत के बाद निर्मला ने पूरे ढाबे को गोबर का ढाबा बना दिया। उस ढाबे की दीवारों पर निर्मला ने गोबर से फूल, पत्तियाँ और छोटी छोटी चिड़िया बनाकर उसे एक खूबसूरत रूप दे दिया। निर्मला ने ढाबे के अंदर गोबर का एक चूल्हा भी बना दिया। अब गोबर का ढाबा बनकर तैयार था, जो देखने में भी बेहद खूबसूरत लग रहा था। सरजू ने एक बार फिर से अपने ढाबे की नई शुरुआत की। ढाबे के पास से गुजरने वाले राहगीर ढाबे की खूबसूरती देखकर फिर से सरजू के ढाबे पर रुकने लगे और चाय नाश्ता करने लगे। साथ साथ राहगीर सरजू के ढाबे की तारीफ़ करने लगे। सरजू का ढाबा चर्चा का विषय बन चुका था। दूर दूर से लोग उसके ढाबे की खूबसूरती देखने आने लगे।
अरे, ये तुमने नया ढाबा बनाया है क्या? जी मालिक, ये गोबर का ढाबा है। ये ढाबा मेरी पत्नी निर्मला ने बनाया है। इसे बनाने में हमें एक रुपए भी खर्च नहीं करना पड़ा। अरे वाह भाई वाह, और देखने में ये ढाबा काफ़ी सुंदर भी लग रहा है। तुम्हारी पत्नी के हाथों में जादू है भाई, तभी तो तुम्हारे ढाबे पर पहले से भी ज़्यादा ग्राहक आ रहे हैं। मालिक, अगर उस दिन उन लड़कों ने मेरा ढाबा ना जलाया होता तो मैं गोबर का ढाबा बनाने की कभी नहीं सोच पाता।
फिर सरजू ने उस राहगीर को उस दिन की सारी घटना बताई।
ओह, बहुत बुरा हुआ भाई तुम्हारे साथ। लेकिन कहते हैं ना कि हर बुराई में कुछ अच्छाई छिपी होती है। तुम्हारे गोबर के खूबसूरत ढाबे को देखने के लिए यहाँ से गुजरने वाला जो है ना, हर राहगीर ढाबे पर रुकता है और तुम्हारे ढाबे पर चाय नाश्ता करके जाता है। क्या तुम मेरे लिए भी ऐसा ही एक ढाबा बना दोगे? मैं तुम्हें इस काम के लिए अच्छे पैसे दूँगा। ये ढाबा जो है थोड़ा सा अलग हटकर है। शहर के महँगे रेस्टोरेंट को भी मात दे रहा है ये। अगर मैं शहर के बीचों बीच ऐसा ही एक ढाबा खोल लूँ तो काफ़ी ग्राहक आएँगे।
राहगीर की बात सुनकर सरजू बहुत खुश हो गया।
आ, क्यों नहीं मालिक, मैं और मेरी पत्नी दोनों मिलकर आपके लिए गोबर का ढाबा बनाकर तैयार कर देंगे।
सरजू उस राहगीर से बात कर ही रहा था कि तभी वो चारों लड़के फिर से वहाँ गए। वो उस दिन भी शराब के नशे में धुत थे। उसमें से एक लड़के ने सरजू से कहा,
अच्छा तो तूने नया ढाबा खोल लिया है इस बार औकात में रहना और हमसे बदजुबानी मत करना।
लेकिन उस दिन सरजू ढाबे पर अकेला नहीं था। ढाबे पर और भी ग्राहक थे और सभी सरजू के सपोर्ट में थे। उन लड़कों को सरजू के साथ बदतमीजी करता देखकर एक ग्राहक ने फ़ोन करके पुलिस को बुला लिया। थोड़ी देर में पुलिस आ गई और सभी लड़कों को पकड़कर थाने ले गई।
आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों की वजह से आज मेरा ढाबा बच गया, नहीं तो न जाने वो लोग आज क्या करते। अरे सरजू, तू चिंता क्यों करता है? हम है ना भाई, तू बेखौफ होकर अपना ढाबा चला।
अब सरजू के ढाबे पर दिन रात रौनक रहती। सरजू की खूब कमाई होने लगी और उसने कर्जे के पैसे भी चुका दिए।